Welcome to my YouTube channel GS classes में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम अपने इस वीडियो में GIC lecturer sociology practice set number 34 को सॉल्व करेंगे। ये practice set बिल्कुल इस सिलेबस के अकॉर्डिंग तैयार किया गया है, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। और हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और साथ ही साथ practice set को सॉल्व करने के बाद कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ये ज़रूर बताइएगा कि आज के practice set में आपके टोटल कितने क्वेश्चन सही हुए। तो चलिए सॉल्व करते हैं आज हमारे practice set number 34 के क्वेश्चन नंबर 1 को। आज हमारा क्वेश्चन नंबर 1 है, किस अध्ययन में संरचनात्मक प्रकार्यात्मक उपागम का प्रयोग किया गया है? ऑप्शन नंबर ए है भारतीय राष्ट्रवाद की सामाजिक पृष्ठभूमि में, ऑप्शन नंबर बी है religion and society among the Coorgs of South India में, option number C peasant movement in India में और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी डाइवर्सिटीज में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि एम एन श्रीनिवास ने religion and society among the Coorgs of South India के अध्ययन में संरचनात्मक प्रकार्यात्मक उपागम का प्रयोग किया है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा सेकेंड क्वेश्चन है, किसने सामाजिक व्यवस्था को समाजीकरण का तंत्र तथा सामाजिक नियंत्रण का तंत्र में विभाजित किया है? ऑप्शन नंबर ए ब्राउन ने, ऑप्शन नंबर बी नाडेल ने, ऑप्शन नंबर सी मर्टन ने और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी पार्सन्स ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि पार्सन्स ने। पार्सन्स ने सामाजिक व्यवस्था को समाजीकरण का तंत्र तथा सामाजिक नियंत्रण का तंत्र में विभाजित किया है। आधुनिक अमेरिकी अग्रणी समाजशास्त्रियों में टालकट पार्सन्स की गणना एक दिग्गज सिद्धांतकार के रूप में जो है की जाती है। पार्सन्स एक अमूर्त सिद्धांतकार थे। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा थर्ड क्वेश्चन है, लेवी स्ट्रास का अंतःक्रिया संरचनावाद आधारित है। ऑप्शन नंबर ए है यांत्रिक एवं सांख्यिकी प्रारूप पर, ऑप्शन नंबर बी है मात्र यांत्रिक प्रारूप पर, ऑप्शन नंबर सी है मात्र सांख्यिकी प्रारूप पर और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी मात्र सांस्कृतिक प्रारूप पर। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि यांत्रिक एवं सांख्यिकी प्रारूप पर। लेवी स्ट्रास एक जटिल संरचनावादी कहे जाते हैं। उनका सिद्धांत मानव शास्त्रियों में पूरी तरह गंभीरता से लिया जाता है। स्ट्रास ने संस्कृतवाद को अपनी चरम सीमा पर जो है पहुंचा दिया। लेवी स्ट्रास का अंतःक्रियावाद यानी कि अंतःक्रिया संरचनावाद यांत्रिक एवं सांख्यिकी प्रारूप पर आधारित है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, किसने तर्क दिया है कि स्कूल बच्चों की सार्वभौमिक स्थिति तथा प्रौढ़ समाज में प्रस्थिति के लिए तैयार करते हैं? ऑप्शन नंबर ए ई दुर्खीम ने, option number B T Parsons ने, option number C R K Merton ने और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी के डेविस ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा?
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि टी पार्सन्स ने। टी पार्सन्स का तर्क है कि स्कूल बच्चों की सार्वभौमिक स्थिति तथा प्रौढ़ समाज में प्रस्थित की ओर के लिए जो है तैयार करते हैं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, सूची वन की मदों को सूची दो की मदों से मिलाए। तो यहाँ पे सूची नंबर वन है और ये हमारा सूची नंबर दो है। सूची नंबर वन में जो है संकल्पना दिया गया है और सूची नंबर दो में समाजशास्त्री का नाम दिया गया, यानी कि कौन सी संकल्पना किस समाजशास्त्री ने दिया है, हमें इन्हीं का आपस में मिलान करना। तो आइए मिलान करते हैं। पहला दिया गया सत्ता अभिजन यानी कि पावर एलीट। पहला दिया गया सत्ता अभिजन यानी कि पावर एलीट। इस संकल्पना के, इस संकल्पना से कौन से समाजशास्त्री संबंधित है? तो इस संकल्पना से सी राइट मिल्स संबंधित है। कौन? सी राइट मिल्स संबंधित है। बी दिया गया क्रियात्मक योजना यानी कि एक्शन स्कीम, इससे कौन समाजशास्त्री संबंधित है? इससे संबंधित है टालकट पार्सन्स। कौन? टालकट पार्सन्स। तीसरा दिया गया है सामाजिक क्रिया। सामाजिक क्रिया से कौन संबंधित है? तो सामाजिक क्रिया से संबंधित है मैक्स वेबर। कौन संबंधित है? मैक्स वेबर संबंधित है। और चौथा दिया गया प्रकार्यात्मक विकल्प। प्रकार्यात्मक विकल्प से कौन संबंधित है? प्रकार्यात्मक विकल्प से संबंधित है आर के मर्टन। कौन? आर के मर्टन। तो क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नांकित में किसने भूमिका पुंज और प्रस्थित पुंज की अवधारणा को प्रस्तुत किया है? ऑप्शन नंबर ए है मैक्स वेबर ने, option number B R K Merton ने, option number C T Parsons ने और लास्ट है option number D H M Johnson ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि आर के मर्टन ने। भूमिका पुंज, प्रस्थित भूमि तथा प्रस्थित श्रृंखला की अवधारणा मर्टन ने जो है प्रस्तुत की है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, पार्सन्स ने सभी कर्ताओं द्वारा सामाजिक परिस्थिति में अनुभव की जाने वाली मूलभूत दुविधाओं के लिए किस पद का प्रयोग किया है? किस पद का प्रयोग किया है? ऑप्शन नंबर ए दिए गए प्रतिमान चर, ऑप्शन नंबर बी सामाजिक क्रियाएं, ऑप्शन नंबर सी मूल्य उन्मुखताएं और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि प्रतिमान चर का। पार्सन्स ने सभी कर्ताओं द्वारा सामाजिक परिस्थिति में अनुभव की जाने वाली मूलभूत दुविधाओं के लिए प्रतिमान चर का जो है प्रयोग किया है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, बी मैलिनोवस्की इनकी महत्व पर बल देते हैं। ऑप्शन नंबर ए मौखिक इतिहास, ऑप्शन नंबर बी अंतर्वंश विश्लेषण, ऑप्शन नंबर सी नृवंश विज्ञान और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी आख्यान। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि नृवंश विज्ञान पर। वी मैलिनोवस्की नृवंश विज्ञान की महत्व पर बल देते हैं। किसी समाज के प्रथानुगत व्यवहारों, विश्वासों एवं मनोवृत्तियों का विस्तृत वर्णनात्मक लेखा जोखा तैयार करने की विद्या नृवंश विज्ञान कहलाती है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी।
आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्न में से पार्सन्स के अनुसार प्रकार्यात्मक पूर्व आवश्यकताएं कौन सी हैं? पहला दिया गया है लक्ष्य पूर्वाभिमुखीकरण, दूसरा दिया गया है स्थित चेतना, तीसरा दिया गया है अव्यक्तता और चौथा दिया गया है जीवन चक्र। तो यहाँ पे कोड दिया गया है, यानी कि इन्हीं कोड की सहायता से हमें सही उत्तर का चुनाव करना है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि लक्ष्य पूर्वाभिमुखीकरण और अव्यक्तता। पार्सन्स के अनुसार कोई भी प्राणा प्रणाली तब तक जो है जीवित रह सकता है जब जब तक वह जो है निम्न चार प्रकार्यात्मक आवश्यकताओं की पूर्ति करती रहती है: अनुकूलन, लक्ष्य उपलब्धि, एकीकरण तथा प्रतिमान अनुरक्षण। इसे जो है एगल के नाम से भी जो है जाना जाता है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, प्रकार्यात्मक विकल्प की अवधारणा किसने दी है? Option number A Talcott Parsons ने, option number B R K Merton ने, option number C Albert Cohen ने और लास्ट है option number D Emile Durkheim ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि आर के मर्टन ने। आर के मर्टन ने संरचनात्मक प्रकार्यात्मक विश्लेषण का अपना एक पैराडाइम प्रस्तुत किया, जिसमें उन्होंने प्रमुख रूप से प्रकार्य और दुष्कार्य, व्यक्ति यानी कि प्रत्यक्ष और अंतर्निहित प्रकार, बहुप्रकार, अकार्य, प्रकार्यात्मक विकल्प, अप्रत्याशित परिणाम आदि बातों को जो है सम्मिलित किया है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, मैलिनोवस्की की प्रकार्यात्मक को कहा जाता है। मैलिनोवस्की के प्रकार्यवाद को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है सांस्कृतिक प्रकार्यवाद, ऑप्शन नंबर बी है संस्थागत प्रकार्यवाद, ऑप्शन नंबर सी है व्यक्तिपरक प्रकार्यवाद और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी सामाजिक प्रकार्यवाद। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि व्यक्ति व्यक्तिपरक प्रकार्यवाद। मैलिनोवस्की के प्रकार्यवाद को व्यक्तिपरक प्रकार्यवाद कहा जाता है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन संरचनात्मक प्रकार्यवेत्ता है? Option number A Parsons, option number B Pareto, option number C Comte और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी मार्क्स। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि पार्सन्स। संरचनात्मक प्रकार की बात पार्सन्स ने की है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें और यदि आप इस वीडियो के PDF को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे आप लोगों के लिए प्रोवाइड किए गए अभी तक जितने भी practice set हैं उन सभी के PDF अवेलेबल हैं, जिसे आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और साथ ही साथ फ्रेंड्स, आप लोगों के लिए GIC लेक्चरर के लिए स्पेशल टेस्ट सीरीज हमारे टेलीग्राम चैनल पर रेगुलर इवनिंग में 10 पीएम पे कंडक्ट होता है। तो यदि आप जो है टेस्ट, टेस्ट सीरीज में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज बिल्कुल फ्री में है, आप लोगों से उसका कोई भी कॉस्ट नहीं लिया जा रहा है। तो आप लोग जो है टेस्ट सीरीज में जरूर पार्टिसिपेट करें, इससे आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प देखने को मिलेगी।
तो चलिए बढ़ते हैं हम आज के अपने अगले प्रश्न की तरफ। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक मार्क्सवादी संरचनावाद के रूप में जाना जाता है? Option number A Habermas, option number B Althusser, option number C Jeffrey Alexander और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी डेहरेनडार्फ और ई है कोसर। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि लुइस अल्थुजर। लुइस अल्थुजर मार्क्सवादी संरचनावाद के रूप में जाने जाते हैं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, मर्टन के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा असंबद्धता की स्थिति की प्रतिक्रियाओं की सीमा के बाहर है? ऑप्शन नंबर ए नवीनीकरण, ऑप्शन नंबर बी बहिष्करण, ऑप्शन नंबर सी विद्रोह, ऑप्शन नंबर डी कर्मकांड और लास्ट है ऑप्शन नंबर ई आश्रय। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि बहिष्करण। मर्टन के अनुसार असंबद्धता की स्थिति की प्रतिक्रियाएं नवीनीकरण, विद्रोह, कर्मकांड तथा आश्रय है, जबकि बहिष्करण इसमें सम्मिलित नहीं है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, मर्टन द्वारा प्रस्तावित कार्यात्मक विकल्पों का अर्थ है। पॉइंट नंबर वन दिया गया है एक कार्य को एक अन्य कार्य से बदला जा सकता है और पॉइंट नंबर टू दिया गया है एक कार्य में एक से अधिक सामाजिक रूप शामिल हो सकते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा सही है, इनमें से कौन सा सही है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि दो सही है लेकिन एक जो दिया गया है यह गलत है। यानी कि आप ऐसा कह सकते हैं कि मर्टन ने प्रकार्यात्मक विकल्प की अवधारणा प्रस्तुत किया है। मर्टन के अनुसार एक सामाजिक अथवा सांस्कृतिक तत्व के अनेक प्रकार हो सकते हैं तथा उस सांस्कृतिक तत्व के ऐसे विकल्प वैकल्पिक तत्व भी हो सकते हैं जिसमें उसी प्रकार को संपादित करने की क्षमता हो। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, पार्सन्स के कार्य संबंधी सामान्य सिद्धांत के लिए प्रकल्पना में अन्य बातों के अलावा एक कार्य सिद्धांत की आवश्यकता के लिए एक तर्क शामिल था जो डॉट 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 पर आधारित है। किस पर आधारित है? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है स्वैच्छिकतावादी स्थापना, ऑप्शन नंबर बी है सामाजिक स्थितियां, ऑप्शन नंबर सी ऐतिहासिक जड़ों, ऑप्शन नंबर डी सांस्कृतिक बंधनों और लास्ट है ऑप्शन नंबर ई सामूहिक स्मरण। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि स्वैच्छिकतावादी स्थापना। पार्सन्स के कार्य संबंधी सामान्य सिद्धांत के लिए प्रकल्पना में अन्य बातों के अलावा एक कार्य सिद्धांत की आवश्यकता के लिए एक तर्क शामिल था जो स्वैच्छिकतावादी स्थापना पर आधारित है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, रेडक्लिफ ब्राउन ने प्रकार की अवधारणा डॉट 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 से ग्रहण की। किससे ग्रहण की है? ऑप्शन नंबर ए अर्थशास्त्र, ऑप्शन नंबर बी जीव विज्ञान, ऑप्शन नंबर सी वनस्पति विज्ञान, ऑप्शन नंबर डी जंतु विज्ञान और लास्ट है ऑप्शन नंबर ई भौतिक विज्ञान। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि जीव विज्ञान से। रेडक्लिफ ब्राउन ने प्रकार की अवधारणा जीव विज्ञान से ग्रहण की है। इन्हें सामाजिक मानवशास्त्र का प्रणेता कहा जाता है। इन्होंने अंडमान द्वीप समूह के निवासियों के सामाजिक जीवन के अध्ययन में इस अवधारणा का जो प्रयोग किया है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। फ्रेंड्स, आपसे एक इन्फॉर्मेशन शेयर, शेयर करनी थी कि आपके एग्जाम में यानी कि GIC लेक्चरर के एग्जाम में केवल अब आठ दिन बचे हुए हैं, ठीक है। तो आप लोग जो है, आप लोगों के लिए स्पेशल जो UP PGT sociology का जो 120 प्लस practice set already आप लोगों के लिए प्रोवाइड किया गया था, यदि आप एग्जाम से पहले उन्हें सॉल्व कर लेते हैं तो आपको निश्चित ही एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्प हेल्प मिलने वाली है। क्योंकि GIC लेक्चरर में मुझे नहीं लग रहा है कि मैं आठ दिनों में वो सारे पोर्शन कवर कर पाऊंगा जो मुझे कवर करने चाहिए। बट आप लोगों के लिए जो UP PGT का practice set प्रोवाइड किया गया है उसमें मैक्सिमम चीज़ें ऑलरेडी कवर की गई हैं। तो आप लोग इसके साथ साथ यानी कि इसको रिविजन के रूप में लीजिए और आप लोग UP PGT का जो ऑलरेडी practice set प्रोवाइड किया गया है one twenty plus practice set, आप उन्हें जरूर सॉल्व करिएगा, इससे आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलेगी। और साथ ही साथ जीएस का पोर्शन ऑलरेडी कवर करवाया जा रहा है, तो यदि आप अभी तक जो है जीएस के पोर्शन को सॉल्व नहीं कर रहे हैं तो हमारे चैनल पे आप लोगों के लिए जीएस का practice set भी प्रोवाइड किया जा रहा है, तो आप लोग उसे भी जरूर सॉल्व करें, आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प उससे भी मिलने वाली है। और उसके साथ साथ सबसे बड़ी बात की आप लोगों के लिए बुक्स एंड ऑथर से रिलेटेड, अवधारणा से रिलेटेड, समाजशास्त्र की परिभाषा से रिलेटेड अलग practice set जो है प्रोवाइड किया गया है, जिसका प्लेलिस्ट जो है चैनल पे अवेलेबल है, जिसे आप जो है उसे सॉल्व करें। अगर यदि आप जो है एग्जाम से पहले पहले इन चीज़ों को कर लेते हैं, यानी कि इन सभी practice set को सॉल्व कर लेते हैं, तो निश्चित ही आपको एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा हेल्प देखने को मिलेगी। तो आप लोग फोकस करें अपने एग्जाम पर। सेंटर कहाँ है, सेंटर को लेकर मैं देख रहा हूँ कि कई काफ़ी प्रॉब्लम फेस करने को मिल रही है। स्पेशली sociology को देखें तो sociology का जो सेंटर है वो कानपुर में दिया गया है, यानी कि इस बार तो आयोग ने हद ही कर दी है। मतलब सब्जेक्ट वाइज सेंटर कौन देता है, मतलब कितने बच्चे कहाँ पे हैं, सीधा किसी किसी का थाउजेंड किलोमीटर के आसपास आ रहा है, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करने को मिल रही है। बट आप लोग एग्ज़ाम बिल्कुल मत छोड़िएगा, क्योंकि यदि आप एग्ज़ाम छोड़ेंगे तो इससे काफ़ी ज़्यादा आप लोगों को, आपने बहुत मेहनत की है तो आपको जो है परेशानी होगी। देखिए आप लोग एग्जाम ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि कंपटीशन कम होगा, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो ड्रॉप करने के लिए सोच रहे हैं, क्योंकि एग्जाम बहुत दूर है तो वो एग्जाम नहीं दे पा रहे हैं, ठीक है। तो आप लोग जो एग्जाम बिल्कुल गलती से भी मिस मत करिएगा, एग्जाम आप लोग जरूर दीजिएगा। कंपटीशन कम है, इस बात का मैं अभी से दावा करने लगा हूँ। और इसका रीजन है कि मैं कई सारे स्टूडेंट का आ, मुझे कल मैसेज भी आया था कि वो कई स्टूडेंट मुझे ऐसा मैसेज कर रहे हैं कि वो एग्जाम छोड़ रहे हैं, रीज़न उसका दे रहे हैं कि बहुत ज़्यादा दूर है सेंटर। तो आप लोग एग्जाम छोड़िएगा नहीं, आपको एग्जाम देना ही देना है। ये जान के चले कंपटीशन आधा है, ठीक है, तो आप लोग एग्जाम ज़रूर दीजिएगा। बढ़ते हैं आज के अपने अगले प्रश्न की तरफ।
आज हमारा अगला प्रश्न है, उस लेखन की पहचान करें जिसने कहा सामाजिक संरचना एक शब्द है जिसका प्रयोग अंतः संबंधित संस्थाओं, अभिकरणों एवं सामाजिक प्रतिमानों की एक व्यवस्था एवं साथ ही साथ समूह में प्रत्येक व्यक्ति द्वारा धारण की जाने वाली प्रसिद्धि तथा भूमिकाओं के लिए किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि टालकट पार्सन्स का। प्रश्नगत कथन जो है या पार्सन्स का है, इनके अनुसार सामाजिक व्यवस्था को अपनी संरचना में अस्थायित्व बनाए रखने तथा अपने अस्तित्व की रक्षा करने के लिए चार प्रकार की प्रकार्यात्मक समस्याओं को सुलझाना पड़ता है। पहला है अनुकूलन की स्थिति, दूसरा है लक्ष्य प्राप्ति, तीसरा है एकीकरण तथा चौथा है प्रतिमात्रात्मक अस्थायित्व तथा तनाव प्रबंधन। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, प्रकार्यात्मक सिद्धांत में प्रकट प्रकट एवं अप्रकट प्रकार्यों की अवधारणा को किसने जोड़ा है? किसने जोड़ा है? ऑप्शन नंबर ए दिया गया ए आर रेडक्लिफ ब्राउन ने, option number B B Malinowski ने, option number C Talcott Parsons ने और लास्ट है option number D R K Merton ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि आर के मर्टन ने। आर के मर्टन ने प्रकट एवं अप्रकट प्रकार की अवधारणा को प्रस्तुत किया है। प्रकट प्रकार वे दृष्टिगोचर परिणाम हैं जो व्यवस्था में अनुकूलन या सामंजस्य बनाए रखते हैं तथा व्यवस्था में सहयोग देने वाल, वालों के द्वारा जो है वह प्रकार मान्य और अभीष्ट होते हैं, जबकि अप्रकट प्रकार ना तो मान्य होते हैं और ना ही अभीष्ट। मर्टन ऐसे पहले समाजशास्त्री थे जिन्होंने प्रकार एवं दुष्कार्य के बीच जो है अंतर स्पष्ट किया है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, मैलिनोवस्की के प्रकारवादी उपागम को अस्वीकार करते हुए रेडक्लिफ ब्राउन ने किस पर बल दिया है? ऑप्शन नंबर ए सामाजिक संबंधों पर, ऑप्शन नंबर बी व्यक्तिगत संबंधों पर, ऑप्शन नंबर सी संरचनाबद्ध सामाजिक संबंधों पर और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी संरचनाबद्ध संबंधों पर। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हम, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि संरचनाबद्ध सामाजिक संबंधों पर। रेडक्लिफ ब्राउन रेडक्लिफ ब्राउन को जो है मैक्सिको के टेपो टेपोजलान गांव के अध्ययन के आधार पर लोक समाज यानी कि फोल्क सोसाइटी और लोक नगरी सततता यानी कि निरंतर यानी कि फोल्क अर्बन कंटिन्यूम के और कृषक समाज तथा कई अन्य धारणाओं को विकसित करने का श्रेय जो है दिया जाता है। और मैलिनोवस्की के प्रकारवाद उपागम को अस्वीकार करते हुए रेडक्लिफ ब्राउन ने संरचनाबद्ध सामाजिक संबंधों पर जो है बल दिया है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, संघर्ष प्रकारवाद के सिद्धांत का प्रवर्तक कौन है? ऑप्शन नंबर ए है L A Koser, option number B R Dahrendorf, option number C K Marx और लास्ट है option number D R Collins. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा?
इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि एल ए कोजर। संघर्ष प्रकारवाद के सिद्धांत के प्रवर्तक एल ए कोजर को माना जाता है। उनके विचारों में प्रकारवाद प्रकारवाद एक संघर्ष संबंधी दोनों सिद्धांतों के तत्व मौजूद हैं। कोजर ने अपने सिद्धांत में सामाजिक संघर्ष के प्रकार्यात्मक पहलुओं पर, पर जो है प्रकाश डालने का प्रयास किया है। टर्नर ने कोजर को संघर्ष मूलक प्रकारवाद भी प्रकारवादी भी जो है कहा है। किसने कहा था? टर्नर ने कहा है। किसको कहा है? कोजर को कहा है। क्या कहा है? संघर्ष मूलक प्रकारवादी कहा है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, लेवी स्ट्रास ने इस बात पर बल दिया है कि विनिमय की प्रतिमान विनियमित या विनियमित होते हैं। विनिमय के प्रतिमान विनियमित होते हैं। ऑप्शन नंबर ए एक समाज के मानकों एवं मूल्यों द्वारा, ऑप्शन नंबर बी है एक समाज की संरचनाओं एवं प्रकार्यों द्वारा, ऑप्शन नंबर सी है एक समाज की आर्थिक व्यवस्था द्वारा और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी एक समाज की राजनैतिक व्यवस्था द्वारा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि एक समाज के मानकों एवं मूल्यों द्वारा। संरचनात्मक मानव शास्त्र के प्रणेता तथा बीसवीं शताब्दी के अत्यंत प्रखर एवं सैद्धांतिक रूप में उद्भव फ्रांसीसी दार्शनिक मानव शास्त्री Claude Levi Strauss Claude Levi Strauss मुख्य रूप में भाषा सूचक भाषा शास्त्र तथा नातेदारी संबंधित जनजातीय समाजों के अपने अध्ययनों के लिए जो है जाने जाते हैं। उन्होंने मानव की चिंतित प्रक्रियाओं के आधार पर मानव मस्तिष्क को समझने का प्रयत्न किया है। एक बार ऐसा ऐसा भी क्वेश्चन बन जाता है कि मानव मस्तिष्क को समझने का प्रयत्न किसने किया है, तो यह किसने किया है, तो यह जो है क्लाउड लेवी स्ट्रास ने किया है। वे मानते हैं कि विनिमय के प्रतिमान एक समाज के मानकों एवं मूल्यों द्वारा विनियमित होते हैं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, समाज या सामाजिक व्यवस्था के एक भाग को दूसरे भाग अथवा संपूर्णता के किसी पहलू से संबंधित करने में रुचि किन अनेक उपागमों में एक समस्या तत्व, एक सामान्य तत्व है। ऑप्शन नंबर ए दिए गए प्रकार्यवाद, ऑप्शन नंबर बी संघर्ष सिद्धांत, ऑप्शन नंबर सी अंतःक्रियावाद और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी उद्विकासी सिद्धांत। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि प्रकार्यवाद। सावयवी सादृश्यता पर आधारित एक सिद्धांत के अनुसार यह माना जाता है कि समाज एक ऐसी संगठित एवं आत्म अनुरक्षित व्यवस्था यानी कि प्रणाली है जिसमें विरोधी परिवेश की स्थिति में भी संतुलन बना रहता है, प्रकार्यवाद कहलाता है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, यह तर्क किसने प्रस्तुत किया है कि संरचना एवं असंगत अंतर्निष्ठ रूप से विरोधात्मक नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है नाडेल ने, option number B Levi Strauss ने, ऑप्शन नंबर सी पार्सन्स ने और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी मर्टन ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि मर्टन ने। आर के मर्टन के अनुसार संरचना एवं असंगत अंतर्निष्ठ रूप से विरोधात्मक नहीं है। मर्टन ने समाजशास्त्र में कई भिन्न विषयों का आलोचनात्मक परीक्षण कर अपना योगदान किया है। इनका प्रमुख विषय सामाजिक संरचना, प्रकार प्रकार्यवादी परिप्रेक्ष्य, विचलन और एनोमी, जनसंचार, भूमिका सिद्धांत, कर्मचारी तंत्र, मध्यवर्ती सिद्धांत, केंद्रित साक्षात्कार और विज्ञान का समाजशास्त्र आदि रहा है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में किसने दावा किया है कि सामाजिक विघटन का मूल स्रोत आदर्श शून्यता यानी कि एनोमी है? R option number A R K Merton, option number B Talcott Parsons, option number D C दिया गया है एमाइल दुर्खीम और लास्ट है option number D H M Johnson ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि आर के मर्टन ने। मर्टन के अनुसार सामाजिक विघटन का मूल स्रोत आदर्श शून्यता यानी कि एनोमी है। बीसवीं शताब्दी के अमेरिकी समाजशास्त्र में रॉबर्ट ए मर्टन की गणना अग्रणी समाजशास्त्रियों में की जाती है। वे अमेरिकी समाजशास्त्र के दिग्गज समाज विज्ञानी सोरोकिन और टालकट पार्सन्स के शिष्य रहे हैं। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में किसने व्यवस्थापन को विरोधी सहयोग कहा है? ऑप्शन नंबर ए है बोगार्डस ने, ऑप्शन नंबर बी समनर ने, ऑप्शन नंबर सी डेविस ने और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी गिलिन एवं गिलिन ने। फ्रेंड्स, यह क्वेश्चन आप लोगों से जो है पिछले प्रैक्टिस में पूछा गया था, जिसका मैक्सिमम लोगों ने जो है सही जवाब दिया था। तो आइए जानते हैं कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा option number option number B यानी कि समनर ने। किसने? समनर ने। समनर ने व्यवस्थापना व्यवस्थापन को विरोधी सहयोग कहा है। एक प्रारंभिक अमेरिकी समाजशास्त्री तथा अर्थशास्त्री विलियम ग्राहम समनर का नाम प्रमुख रूप से जनरीतियों यानी कि फोकवेज के अध्ययन के साथ जुड़ा है। एल विश्वविद्यालय यानी कि अमेरिका में समाजशास्त्र विभाग की स्थापना का श्रेय जो है यह समनर को जो है जाता है। ऐसा माना जाता है कि समनर ही प्रथम व्यक्ति थे जिन्होंने अमेरिका में समाजशास्त्र के अध्यापन की शुरुआत की। समनर अमेरिका में हस्तक्षेपात्मक सामाजिक डार्विनवादी नीति के पोषक के रूप में भी जाने जाते हैं। समायोजन विरोध पूर्वक सहयोग है। इसका तात्पर्य है कि समायोजन के अंतर्गत विरोध पूर्णतया समाप्त नहीं होता है, बल्कि इसे कुछ समय के लिए दबा दिया जाता है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा लास्ट प्रश्न है, सामाजिक व्यवस्था के एजिल मॉडल को किसने विकसित किया है? ऑप्शन नंबर ए है मैक्स वेबर ने, option number B Anthony Giddens ने, option number C JC Bernard ने और लास्ट है option number D Talcott Parsons ने। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि हमारे practice set के लास्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए छोड़ दिए जाते हैं, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना होगा कि क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा।
उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें, और यदि आपको वीडियो पसंद नहीं आया है तो आप वीडियो को डिसलाइक कर दें, और आपने वीडियो को डिसलाइक क्यों किया है इसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं, जिससे क्या होगा हम आपके कमेंट को अपने नेक्स्ट वीडियो में जरूर कंसीडर करेंगे। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।